कुलवंत जी और दीपंकर जी, ये जो आपने सवाल पूछा ये थोड़ा सा टिपिकल है, लेकिन मेरे को ये समझ में आया तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप दोनों को बताऊं और आप लोगों ने जानना चाहा, आपकी जिज्ञासा है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। तो ये दो तरह की दृष्टियां होती हैं सर, एक सौ परसेंट दृष्टि और जिसको कि हम बुध की मिलावट बोलते हैं। आप जिस भी किताब में से पढ़ रहे हो आपने पढ़ा होगा, इसको बुध की मिलावट बोलते हैं। ये बंद मुट्ठी के खाने हैं जो एक चार सात दस, सिर्फ उसी में एप्लीकेबल है। अब इसका मतलब क्या हुआ, उदाहरण से मैं आपको समझाता हूँ एग्जांपल देके, कि जो एक चार सात दस में, जैसे कि एक में अगर सूर्य बैठा है और सातवें में अगर बुध और शुक्र बैठे हैं, है ना, तो बहुत से लोग ऐसी प्रेडिक्शन देते हैं कि भी वो एक का सूर्य तो सातवें के शुक्र को बर्बाद कर देगा। लेकिन इस दृष्टि के हिसाब से, और ऐसा होता है कि जो एक का सूर्य है सातवें घर के ग्रहों में अपने असर मिलाता है सिर्फ, वो सातवें घर पे, यानी कि सातवां घर जिन जिन चीजों का कारक है, कि सातवां घर कारक है आपकी गृहस्थी का, आपकी पार्टनरशिप का, उस पे कोई असर नहीं डालता पहले घर का सूर्य। ये होती है बुध की मिलावट, यानी कि पहले घर का ग्रह सातवें घर के ग्रहों में अपने असर यूं के यूं मिला देता है जाके, और एक मिक्स करके सातवें घर में तीन ग्रहों के आपको इफेक्ट आएंगे। और सर दूसरी दृष्टि होती है मंगल की मिलावट जिसको बोलते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ जो कॉर्नर के घर हैं, जो सिर्फ कॉर्नर के घर हैं उनमें ही एप्लीकेबल है, उसको मंगल की मिलावट बोलते हैं। अब उसमें क्या होता है कि जैसे मान लीजिए छठे घर में कोई ग्रह बैठा है और दूसरा ग्रह बारहवें घर में बैठा है या बारहवां घर खाली है, तो इन दोनों सिचुएशन में क्या होगा, और इसको पूर्ण दृष्टि बोलते हैं। पहले वाली को सौ परसेंट दृष्टि बोलते हैं जो एक चार सात दस में होती है, और जो कॉर्नर वाले घरों में होती है यानी कि छः बारह, पाँच ग्यारह, तीन नौ या दो आठ के बीच में, इसको पूर्ण दृष्टि बोलते हैं। पहले वाली को सौ परसेंट दृष्टि बोलते हैं, इसको पूर्ण दृष्टि बोलते हैं, दूसरे वाली को मंगल की मिलावट बोलते हैं। अब मान लीजिए छठे घर में शुक्र बैठा है, तो छठे घर का शुक्र नीच का होगा। अब इस नीच के शुक्र का बारहवें घर पे इफेक्ट होगा, पहले उसका इफेक्ट बारहवें घर पे जाएगा, यानी कि जो छठे घर का शुक्र है उसका उसका जो नीच का इफेक्ट है वो जातक भुगतता है। तो जातक के ऊपर छठे घर के नीच के शुक्र के बुरे असर आते हैं, क्योंकि छठे घर में शुक्र नीच का होता है।
और इस छठे घर के शुक्र के जो इफेक्ट बारहवें घर पे जाते हैं, क्योंकि बारहवें घर में शुक्र उच्च का होता है, इसलिए बारहवां घर, ध्यान दीजिए, बारहवां घर उस छठे घर के जातक के शुक्र के इफेक्ट्स को, उच्च के इफेक्ट्स को भुगतता है वो, क्योंकि बारहवें घर में शुक्र उच्च का होता है। तो बारहवां घर किसका हुआ? आपके पड़ोसियों का हुआ, रिश्तेदारों की बात कर रहा हूं, रिश्तों में आपके पड़ोसियों का हुआ, तो यानी कि आपके पड़ोसी बारहवें घर के शुक्र के उच्च के इफेक्ट भुगतेंगे। अब दूसरी सिचुएशन हो सकती है कि बारहवें घर में एक प्लेनेट आ गया, ठीक है, तो क्योंकि बारहवां घर उस इफेक्ट्स को भुगत रहा है, तो बारहवें घर में बैठा हुआ जो प्लेनेट है वो भी उस इफेक्ट को भुगतेगा। मान लीजिए बारहवें घर में यहाँ पे मंगल आ गया, तो यानी कि जातक का भाई जो मंगल होता है वो बारहवें घर के उच्च के शुक्र के इफेक्ट भुगतेगा, यानी कि उसकी बीवी सुंदर होगी, उसकी बीवी सुशील होगी। यानी कि ये मैजिक है इस चीज को एक्सप्लेन करने का कि देखो कैसे जातक स्वयं छठे घर के शुक्र के अफेक्ट, क्योंकि कॉर्नर के घरों में ये शुक्र बैठा है, इस वजह से इसको बोलते हैं पूर्ण दृष्टि। और जातक स्वयं इस छठे घर के नीच के शुक्र के बुरे इफेक्ट भुगत रहा है, लेकिन उसी के सामने के घर यानी कि बारहवें घर में जो प्लेनेट बैठा है या बारहवां घर स्वयं अगर खाली है वो बारहवां घर, वो उसके उच्च के शुक्र के इफेक्ट भुगतेगा। इतना सा डिफरेंस है सर इन दो दृष्टियों में। पहली को बोलते हैं बुध की मिलावट और दूसरी को बोलते हैं मंगल की मिलावट। पहली होती है सिर्फ केंद्र के घरों में 1 4 7 10 में, और दूसरी होती है कॉर्नर के घरों में। अब इसी तरह से आप एग्जाम्पल ले सकते हो पहली दृष्टि के लिए, बुध की मिलावट के लिए 4 और 10 के बीच में, कि 4 में जो प्लेनेट बैठा है वो 10 में यूं का यूं जाके मिल जाएगा, राइट, समझ रहे हो। और जो कॉर्नर के घरों में है वो सामने का ग्रह उसके उलट इफेक्ट भुगतेगा। अब इसी को आप उल्टा ले लो कॉर्नर वालों में, एग्जांपल मैं बता रहा हूं आपको कि मान लीजिए छठे घर में बुध बैठा है, छठे घर में बुध बैठा है, तो छठे घर में बुध उच्च का हो गया। अब जो छठे घर का उच्च का बुध है, जातक उसके अच्छे इफेक्ट भुगतेगा, समझ रहे हो कि नहीं। अब बारहवें घर में मान लीजिए मंगल बैठा है, तो मंगल क्या होता है? भाई, है ना, यानी कि भाई के बिजनेस अच्छा नहीं होगा इस जातक के छठे घर के बुध की वजह से, क्योंकि वो भाई अब नीच के बुध के, यानी कि बारहवें का बुध, बारहवें में बुध नीच का होता है, तो बारहवें के बुध के इफेक्ट भुगतेगा भाई, यानी कि उसके बिजनेस में, व्यापार में, काम कारोबार में प्रॉब्लम आएगी, या उसका इतना अच्छा नहीं होगा इस जातक की वजह से। अब सर ये जो कॉर्नर वाली दृष्टि है ये उन्हीं प्लैनेट्स पे एप्लीकेबल है जो उन इन कॉर्नर्स के घरों में उच्च या नीच के होते हैं। अब पाँच और ग्यारह के बीच में ये दृष्टि इसलिए एप्लीकेबल नहीं होगी क्योंकि पाँच और ग्यारह में ना कोई प्लेनेट उच्च का होता है ना कोई नीच का होता है। ऐसे ही दो और आठ के बीच में ये इसलिए एप्लीकेबल नहीं होगी क्योंकि दो में सिर्फ चंद्रमा उच्च का होता है, आठ में कोई भी नीच का नहीं होता। तो इसको एक्सप्लेन करने का तरीका मैं सिर्फ इसलिए छह और बारह को ले रहा हूं। अब मान लीजिए दूसरा एग्जाम्पल ले लो आप कि छठे में केतु बैठा है, छठे में केतु बैठा है तो बारहवें में राहु होगा, है ना। तो छठे में केतु क्या होता है? छठे में केतु नीच का होता है। तो यानी कि ये जातक जिसकी कुंडली में छठे घर में केतु बैठा है, ये इस केतु के नीच के इफेक्ट भुगतेगा, यानी कि इसको कमर पांव पेशाब की बीमारी होगी, संतान से दुखी होगा, राइट। अब बारहवें घर में जो जो राहु बैठा है इस सिचुएशन में, अब राहु क्या होता है? राहु आपकी ससुराल होती है, यानी कि राहु यानी कि ससुराल बारहवें घर में जो केतु होता है वो उच्च का हो जाता है। तो ससुराल इस छठे घर के केतु के उच्च के इफेक्ट भुगतेगा क्योंकि बारहवें में केतु उच्च का होता है, तो ससुराल में केतु के अच्छे असर होंगे। ये फर्क है इस पूर्ण दृष्टि का। आशा करता हूं कि मेरे एग्जाम्पल से आप लोगों को समझ में आया होगा, और अगर नहीं समझ में आया तो आप काउंटर सवाल पूछें तो मैं उसका जवाब दूंगा। पर ये ही मेरा, ये ही इसी ढंग से किताब में सर समझाया गया है। ये आप अब एग्जाम्पल पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, आ जाना चाहिए। जय माता दी।
नमस्कार sir, thank you, thanks lot, आपने इतना अच्छा एक्सप्लेन किया और बहुत हद तक मैं शुक्रिया अदा करूंगा आपका, क्योंकि मैं दो दिन से काफ़ी परेशान था इसमें। और thanks lot, आपने थोड़ा एग्जांपल देके समझाया मुझको। बस इसमें मेरी एक दो क्वेरीज ये हैं कि जैसे फॉर सपोज मान लीजिए कि बृहस्पति अगर चौथे में है और बुध जो आता है वो दस में, तो क्या ऐसा, because हमने पढ़ा है कि अगर बुध आता है तो यानी बुध की दृष्टि भी जा रही है, यानी उलट दृष्टि भी जा रही है दस से चौथे में, क्योंकि बुध आ रहा है तो बृहस्पति पे मंदा इफेक्ट होता है और बृहस्पति भी बुध को खराब करता है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि यानी बुध की दृष्टि भी जा रही है बृहस्पति पर। और एक और एग्जांपल ले लेते हैं, मैं सूर्य चौथे भाव का पढ़ रहा था, तो सूर्य चौथे भाव भाव में अगर मंगल दस में आ जाए, जबकि मंगल वहां उच्च का हो जाता है, तो उसमें ये लिखा हुआ मंदी हालत में डाला हुआ है इसमें कि जातक को काना हो सकता है, ऐसे कुछ करके डाला हुआ है उसके अंदर। तो इसका मतलब ये है कि चार से दस में दृष्टि जो जा ही रही है, पर दस से चार में भी दृष्टि जा रही है क्या? मैं ये जानना चाह रहा हूँ, तो अगर आप ये समझा सके तो thank you, thanks lot.
हाँ दीपांकर जी, जय माता की। अच्छा सर, जैसे आपने पहला एग्जाम्पल दिया कि चार में बृहस्पति है और दस में बुध है, तो अब ये जो बुध की मिलावट के हिसाब से कि जो चार का बृहस्पति है वो यूँ का यूँ जाके दसवें में मिलेगा। अब दसवें में उसका शत्रु बैठा है, तो इसका ये मतलब हुआ कि बृहस्पति और बुध दसवें में मिलके जो इफेक्ट देने चाहिए वो असर आएँगे, यानी कि जो दुश्मनों के असर आते हैं, यानी कि इसके काम कारोबार में बृहस्पति जाके मिलेगा तो वो बुरे असर डालेगा। समझ रहे हो सर? क्योंकि अगर अकेला बुध होता तो इसका मतलब ये होता कि भी वहाँ पे उसके काम कारोबार में बुध के अच्छे असर आते, लेकिन चार में बृहस्पति बैठने से बृहस्पति के चौथे घर में तो इफेक्ट अच्छे होंगे, लेकिन बृहस्पति जब दसवें में जाके मिलेगा बुध के साथ तो वो दसवें के असरों को कम कर देगा। अब इसमें बुध आपने दसवें में बिठा रखा है, अब बुध उल्टी दृष्टि से देख सकता है चौथे घर को, तो इसी तरह से चौथे घर के इफेक्ट जो बुध, जो बृहस्पति जो जैसे भी बना रहा था उसमें दसवें घर के बुध के इफेक्ट आके मिल जाएँगे, तो चौथे घर के भी इफेक्ट कम खराब हो जाएँगे। यानी कि चार में बृहस्पति, दस में बुध बैठने से चौथे और दसवें दोनों घरों के इफेक्ट्स मंदे होंगे। अब दूसरा आपने उदाहरण दिया सूर्य चार में और मंगल दस में, दस में मंगल उच्च का होता है, लेकिन दस में बैठा हुआ मंगल उल्टी दृष्टि नहीं डाल सकता चौथे घर पे, तो चौथे घर पे मंगल के कोई इफेक्ट नहीं आएँगे, सिर्फ अकेला स्टैंड अलोन सूर्य ही चौथे घर के इफेक्ट्स को इम्पैक्ट करेगा। अब इसके उलट सूर्य चार में मंगल दस में, तो चौथे का सूर्य दसवें घर में जाके मिल जाएगा सौ परसेंट दृष्टि के हिसाब से या बुध की मिलावट के हिसाब से, और उसका मित्र बैठा है वहां पे, यानी कि दसवें घर में जो कर्म क्षेत्र में फायर बहुत ज्यादा हो जाएगी। अगर आपके मंगल और सूर्य शुभ हैं तो आप ये समझ लो कि भी बंदा अनथक प्रयास करेगा अपने जीवन में और कभी भी थकने वाला नहीं होगा अपने कर्म क्षेत्र में। इस ढंग से मैं इसको देखता हूँ चार के सूर्य और दस के मंगल को। लेकिन दस का मंगल के उल्टे इफेक्ट चौथे सूर्य में आके नहीं मिलेंगे, क्योंकि मंगल के लिए दस से चार में दृष्टि नहीं आती। जय माता दी।
जय माता दी सर। सर एक चीज़ बताइए, फिर ऐसा क्यों लिखा है कि सूर्य चौथा और मंगल दसवां बंदा काना हो जाता है, ऐसा क्यों लिखा है? वो मंदी हालत में डाला गया है। और सेकेंडली चलिए मान लीजिए कि अगर हम हम चौथे बृहस्पति और दसवें बुध को हटा के मैं दसवें बुध की जगह मैं दसवां शुक्र कर देता हूँ, तब तब बृहस्पति की दृष्टि शुक्र पे जाएगी और वो शुक्र और बृहस्पति की मिलावट दसवें में ही कहलाई जाएगी। अब शुक्र का इम्पैक्ट नहीं जाएगा चौथे घर में, यही मतलब हुआ ना सर? जय माता दी।
दीपांकर जी, जय माता की, संजय बोल रहा हूँ। सर, जो आप सूर्य चार और दस में मंगल एक आंख से काना, ये जो आप चीज़ को समझने की कोशिश कर रहे हो, आप इसके शब्दों में जा रहे हो, इसलिए आपको ये समझ नहीं आ रही है। आप सोच रहे हो कि सूर्य चार में है और दस में मंगल है तो बंदे की एक आंख चली जाएगी, ऐसा नहीं है। क्योंकि देखो, ना तो चौथे घर का और ना ही दसवें घर का कोई संबंध शरीर के उस अंग से यानी कि आंख से नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब आप ये समझो कि भी ये कुछ और कहना चाह रहा है इसमें ना, इस कविता में या इस टेक्स्ट में ये कुछ और कहना चाह रहा है लाल किताब का लेखक। अब क्या कहना चाह रहा है? अब चौथा घर समझो किस चीज़ का होता है। चौथा घर होता है आपका भोग विलास का, भूमि भवन वाहन का, सुखों का, परिवार के सुखों का। और दसवां घर किसका होता है? दसवें घर में आप खपती होते हो, जॉब में काम करते हो, परिश्रम करते हो, है ना, वहाँ पे सुख नहीं होते। तो दोनों घरों की नेचर क्या है? अपोजिट है। तो जब सूर्य चार में और दस में मंगल बैठ जाएगा, इसका मतलब क्या हुआ? ज़्यादा एनर्जी कहाँ होगी? दसवें घर में होगी। समझ रहे हो कि नहीं? बंदा गदालती करेगा, खूब काम करेगा, वर वर्कहोलिक होगा। तो एक आंख से काने का इसमें यह मतलब निकलता है कि भी बंदा काम कारोबार में इतना पारंगत होगा कि वो चौथे घर के सुख भोग नहीं पाएगा। ये दोनों प्लेनेट बैठ के दसवें घर में बैलेंस इतना ज़्यादा हैवी कर देंगे कि वो इंसान, वो जातक चौथे घर के सुख नहीं भोग पाएगा। ये इसका ये मतलब है। पर अगर इस कुंडली में शनि अच्छा है, समझ रहे हो, अगर इस कुंडली में शनि अच्छा हो जाता है तो शनि फिर बैलेंस बना देता है। शनि फिर बैलेंस बना देता है, तो उस वजह से इंसान परिवार के सुख भोग पाता है। तो सर वही यही बात है कि भाई ये जो लाल किताब के जो रहस्य है ना, ये धीरे धीरे खुलते हैं। जैसे जैसे आप इसमें डूबना शुरू करते हो और फिर उसमें आनंद आना शुरू होता है, तो आप जो काना का जो फिजिकल मीनिंग है उसमें उलझ गए, लेकिन आप इन दोनों घरों के बैलेंस और ये दो प्लेनेट बैठने से बैलेंस किस तरफ ज़्यादा इंक्लाइन होता है, उस शब्दों में कि ऐसा जातक सिर्फ एक तरफ के सुख भोगता है, दोनों तरफ के यानी कि चौथे घर के और दसवें घर के बैलेंस्ड सुख नहीं भोग पाता। जय माता दी। आशा करता हूँ मैं समझा पा।